दोस्तो भारत में सस्ती गारी सेग्मेंट में आल्टो जिसने तहल का मचार रखा है इस गारी को गड़ी टकर देने महिंद्रा भी अब उतर चुकी है मैदान में और ला रही अपना एक जबरदस छोटा सा इलेक्टरिक कार जिसका नाम है महिंद्रा एटम महिंद्रा एटम इ सबसे सस्ती और सबसे जदक किफायती इलेक्टरिक कार होने वाली है यह गारी दोस्तो भारतिय बजार में मध्यम वरगी परिवार को ध्यार में रखकर बनाई गई है जो लोग महिंगी महिंगी इलेक्टरिक कार्स को नहीं खरी सकते महिंद्रा एटम के अंदर दोस्तो में ली तीन लोग बहुत अराम के साथ बैठ सकते हैं महिंद्रा एटम में दोस्तों आपको AC से लेके हीटर सारे इंटरटेर्मेंट के फीचर देखने को मिल जाते हैं इतना ही नहीं दोस्तों इस गाड़ी के अंदर आपको करीबन 7 इंच का बड़ा सा टेच स्किन भी देखने को मिलेगा जो की आपके इंटरटेर्मेंट के लिए लगाई गई है और गाड़ी में दो स्पीकर भी दिये जा रहे हैं महिंद्रा एटम इलेक्ट्रिक की डिजाइन की भात करूं तो इसे दोस्तो आप इसे माइक्रो वैन या मिनी वैन कह सकते हैं योगि यह दोस्तो डिजाइन है यह वैन के आकार में बनाई गई है बता दे दोस्तो महिंद्रा एटम इलेक्ट्रिक एक बार फुल चार्ज हो जाने पर एक सो सतर से लेके 220 किलो मेंटर तक कर सकेगी गाड़ी में दोस्तो तीन प्रकार के ड्राइविंग ओप्चर्स भी देखने को मिलेंगे जैसे कि इको, सिटी, एन स्पोर्ट्स गाड़ी दोस्तो टॉप मोट बर करीबन 80 किलो मेटर प्रती घंटे के रफ़तार से चल सकेगी अब दोस्तो इतना कुछ जान लिया तो आपके मन भी ये ज़रूर सवालाया होगा कि क्या होने वाली है कीमत महिंद्रा एटम की भारत में महिंद्रा एटम की कीमत दोस्तो जो भारती बजार में एक्सपेक्ट की जा रही है वो दो लाक रुपे से लेके तीन लाक रुपे के बीच मानी जा रही है महिंद्रा एटम दोस्तो पारिवारिक यूज के साथ साथ एक कॉमर्शल परपस यूज में भी लाया जा सकता है जहां पर आजकल जो आटो रिक्षा चलते हैं उसको भी आगे चलके रिप्लेस करने का दम रखती है महिंद्रा एटम इलेक्ट्रिक आप इस गाड़ी के बारे में क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं या गाड़ी कब लॉंच हो रही है तो दोस्तो ये गाड़ी करीवन मानी जाती है साल 2022 में भारती बजार में एंट्री लेगी तो दोस्तो क्या आप तयान है नहीं नवीली महिंद्रा एटम इलेक्ट्रिक को अपना बनाने के लिए या नहीं कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और भी ऐसे वीडियोस को देखनेंगे लिए सब्सक्राइब करें इवी वेल्ड को मिलेंगे अपने अगले वीडियो में ठेंक्स वो वाचिंग